नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं Santosh Singh और आज मैं आप लोगों को ये बताऊंगा कि हम बजट में होम रिकॉर्डिंग स्टूडियो कैसे बनाएं। मतलब कि घर में ही अगर आप चाहते हैं कि अपने साउंड को रिकॉर्ड करें तो कैसे ये काम होगा, इसके बारे में क्या-क्या साधन उपलब्ध हैं और कितने बजट में आपका ये काम हो जाएगा, इस बारे में डिटेल में बताऊंगा। तो एक ज़माना था कि जो है रिकॉर्डिंग स्टूडियो काफ़ी कॉस्टली होते थे और जैसे जैसे कंप्यूटर अवेलेबल हुए, सॉफ्टवेयर बने, तो ये आज बहुत ही आसानी से घर घर में जिनके पास भी कंप्यूटर है या वो कंप्यूटर चलाना जानते हैं तो इसको उपलब्ध कर सकते हैं बहुत ही आसानी से। तो होम रिकॉर्डिंग स्टूडियो है वो आप क्यों बनाना चाहते हैं, इसके बारे में पहले विचार करना आपके लिए ज़रूरी है। क्या आप केवल ये शौक़ के लिए कर रहे हैं या फिर क्या आप आगे चल के इससे अपना बिजनेस के रूप में भी डालना चाहते हैं। तो आप जैसा चाहेंगे उस हिसाब से आप, अगर आप, आप बिजनेस पर्पस से भी इसको फ्यूचर में इम्प्लीमेंट करना चाहते हैं तो फिर उस हिसाब से आपको सोच करके और इक्विपमेंट जो आप ख़रीदेंगे उस हिसाब से आपको फिर ख़रीदना पड़ेगा ताकि आपको जो है दोबारा हर चीज़ ना ख़रीदना पड़े। तो ये आप पहले ध्यान में ये विचार कीजिए कि आप ये सब क्यों चाहते हैं। क्या ये केवल एक शौक़ है या फिर क्या आप इसमें उतना समय देंगे या उतना आप इन्वेस्ट करना चाहेंगे कि ये आपके लिए प्रॉफिटेबल हो जाए। तो ये पहले विचार कर लीजिए। home studio में जो पहली चीज़ है वो कंप्यूटर या लैपटॉप जो है वो निहायत ही ज़रूरी चीज़ है। अगर आपके पास पहले से ही मौजूद है तो शायद अगर दो तीन साल पुराना हो या चार साल पुराना हो तो शायद उससे काम चल जाए, अगर आप बेसिक लेवल की चीज़ें चाहते हैं तो। अगर आपके पास नहीं है तो बीस हज़ार से पचपन हज़ार तक के रेंज में जो कंप्यूटर है या लैपटॉप है अपने बजट के हिसाब से आप ले सकते हैं। इसके स्पेसिफिकेशन मैं आपको बताऊंगा। उसके बाद ये सारी चीज़ें जो है कंप्यूटर के बाद आपको माइक्रोफोन चाहिए, माइक जिसे बोलते हैं, तो ये पाँच सौ रुपये से लेके पंद्रह हज़ार तक अपने बजट के हिसाब से ले सकते हैं। हेडफोन या स्पीकर और स्टूडियो मॉनिटर जो बोलते हैं वो आप ले सकते हैं दो सौ से पाँच हज़ार। एक्चुअली ज़्यादा ही दाम होता है। अगर आप क्वालिटी के स्टूडियो मॉनिटर लेंगे तो आपको कम से कम बीस हज़ार या पंद्रह हज़ार जैसे रेंज के लिए सोचना चाहिए। और बट हेडफोन जो है आपको दो अढ़ाई हज़ार में या तीन हज़ार में अच्छे क्वालिटी के हेडफोन मिल जाएंगे। और फ्री सॉफ्टवेयर जो है वो आप यूज़ कर सकते हैं। Audacity एक बहुत ही बढ़िया बेहतरीन सॉफ्टवेयर है जिसे आप यूज़ कर सकते हैं। या फिर आप अगर प्रोफेशनली चाहते हैं काम करना तो आप डिजिटल ऑडियो वर्क स्टेशन जिसे बोलते हैं डॉ, वो आप पेड सॉफ्टवेयर भी ले सकते हैं। तो उसके एग्जांपल्स मैं आपको बताऊंगा। उसके बाद अगर ऑडियो इंटरफेस आप चाहते हैं, आप अगर मल्टी ट्रैक रिकॉर्डिंग चाहते हैं, एक बार में बहुत सारे इंस्ट्रूमेंट को रिकॉर्ड करना चाहते हैं लाइव, तो उसके लिए आपके पास ऑडियो इंटरफेस होना चाहिए। और डॉ को अच्छी तरीके से कंट्रोल करना चाहते हैं, कीबोर्ड प्ले को रिकॉर्ड करना चाहते हैं, तो उसके लिए आपको जो है मिडी कंट्रोलर कीबोर्ड होना चाहिए। तो इतने सारी चीज़ें देखकर आप घबरा मत जाएं, ये सारी चीज़ें ज़रूरी नहीं हैं। इनमें से अगर आपके पास कुछ भी हो तो भी आप बहुत कुछ कर सकेंगे। तो चलिए, अगर आपके पास कंप्यूटर नहीं है तो कंप्यूटर तो लेना पड़ेगा, तो उसमें आप अगर असेंबल करके भी लेंगे कुछ फीचर्स तो आपको मिनिमम बीस से पच्चीस हज़ार रुपये तो लग ही जाएंगे। या अच्छा अगर लेंगे, कॉस्टली लेंगे या लैपटॉप लेंगे तो उसमें आपको जो है आ, सब कुछ लेते हुए मिनिमम जो है वो पचपन साठ हज़ार रुपये का बजट जो है वो आपका हो जाएगा। तो अगर पहले से ही आपके पास कंप्यूटर है तो कम से कम जो है वन गीगाहर्ट्ज़ उसका प्रोसेसर होना चाहिए और दो जी बी रैम अगर उसमें है तो कुछ हद तक जो है काम बन सकता है। आप जो है बेसिक लेवल की रिकॉर्डिंग कर सकते हैं उसमें, साउंड रिकॉर्डिंग या Audacity के ऊपर आप काम कर सकते हैं, जो कर, कैरियोके के ऊपर रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। बट जो हाई एंड जो सॉफ्टवेयर्स है, डिजिटल ऑडियो वर्क स्टेशंस होते हैं, वो आपको सपोर्ट नहीं करेगा टू जी बी रैम और वन गीगाहर्ट्ज़ प्रोसेसर, जैसे आप FL studio या नुएंडो या प्रो टूल्स अगर चलाना चाहें तो इसके लिए आपको जो है हाई एंड कंप्यूटर चाहिए। अगर आप ख़रीदने जा रहे हैं तो इस हिसाब से ही ख़रीदिएगा और उसमें जो है प्रोसेसर कम से कम दो गीगाहर्ट्ज़ या उससे ज़्यादा हो, रैम जो है कम से कम भी लेंगे तो चार जी बी रैम तो ज़रूरी है आपके लिए, और या उससे ज़्यादा लेंगे आठ जी बी लेंगे तो बेहतर है। हार्ड डिस्क काफ़ी ज़रूरी है, तो आप जो है आजकल तो खैर पाँच सौ जी बी से कम का आता भी नहीं है जनरली, अगर आप नया खरीदेंगे तो। तो पाँच सौ जी बी या वन टेराबाइट या टू टेराबाइट जो भी है आप ले सकते हैं। अगर आप इंटेल के प्रोसेसर लेना चाह रहे हैं तो आई फाइव और आई सेवन जो है उससे नीचे मत लीजिए। आई थ्री अगर आपके पास पहले से है तो आप यूज़ कर लीजिए, बट अगर आप नया ख़रीदने जा रहे हैं और आपको ऑडियो में इंटरेस्ट है, साउंड रिकॉर्डिंग में इंटरेस्ट है या वीडियो एडिटिंग में इंटरेस्ट है तो फिर आई फाइव या आई सेवन ही आपके लिए बेहतर विकल्प है। एस एस डी ड्राइव के बारे में भी सोच सकते हैं, सॉलिड स्टेट ड्राइव जिसे बोलते हैं। तो सॉलिड स्टेट ड्राइव क्या होता है, जैसे कंप्यूटर में जो हार्ड डिस्क होते हैं उसमें रोटेशन होता है, तो वो जब रोटेशन होता है तो नॉइज़ जो प्रोड्यूस करता है। जब कुछ भी उसमें रिकॉर्डिंग करेंगे तो वो जब डिस्क रोटेट होता है तो उसका थोड़ा सा नॉइज़ आपके उसमें रिकॉर्डिंग में चला आता है। तो ये सॉलिड स्टेट ड्राइव जो होता है ना, वो पेन ड्राइव जैसे बोलते हैं ना, ऐसा होता है। तो उसमें वो नॉइज़ नहीं बनता, कोई भी रोटेट रोटेशन नहीं होता है। ये केवल सॉलिड स्टेट मतलब ये एक माइक्रोचिप जैसा होता है। ये ढाई सौ जी जी बी या पाँच सौ जी बी का आता है या एक वन टी बी का आता है। तो उसको अगर आप रिप्लेस कर लेंगे अपने हार्ड डिस्क के साथ तो ये बेहतर होगा। और हार्ड डिस्क का जो है ना, मैंने आरपीएम यहाँ पे बताया नहीं, आप जो है फिफ्टी फोर हंड्रेड वाला मत लेना। अगर आप साउंड रिकॉर्डिंग चाहते हैं तो लेटेंसी ना हो, उसमें डिले ना हो तो जो है सेवेंटी टू हंड्रेड वाला जो है वो आरपीएम वाला हार्ड डिस्क लेना, अगर आप हार्ड डिस्क लेना चाहते हैं तो। ओके, और इसके बाद जो अगर आप मैक को प्रेफर करना चाहते हैं तो बहुत ही अच्छी बात है, क्योंकि ज़्यादातर लोग जो प्रोफेशनल काम करते हैं वो इंडस्ट्री में, वो मैक के ऊपर ही काम करते हैं। बट हम यहाँ पे बजट स्टूडियो की बात कर रहे हैं, home studio की बात कर रहे हैं, तो अगर आपके पास ये नहीं भी है, सिंपल कोई कंप्यूटर भी है तो भी काम चल जाएगा। ये मैक जो है ये काफ़ी कॉस्टली होता है और उसके सॉफ्टवेयर भी प्रो टूल्स या लॉजिक प्रो जो है वो काफ़ी कॉस्टली होते हैं। तो चलिए कोई बात नहीं, इसके बिना भी, इन सब के बिना भी जो है काम हमारा हो जाएगा। उसके बाद हम बात करेंगे माइक की। तो माइक जो है बहुत ही इम्पोर्टेंट है और ये जो है अगर आपके पास कुछ भी और नहीं हो अच्छा, बट माइक जो है ना ये आप अच्छा ले लीजिएगा, क्योंकि अगर आप कैरियोके के ऊपर भी अपने साउंड को रिकॉर्ड करना चाहते हैं या आ, कुछ भी वॉइस रिकॉर्ड करना चाहते हैं तो ये पहली जो चीज़ है जो कि आपको क्वालिटी देगी। तो माइक जो है, कंप्यूटर तो आपके पास जैसा भी हो, बट माइक जो है ना वो थोड़ा सा अच्छा क्वालिटी का ले लीजिए आप। तो इसमें दो ऑप्शन होंगे आपके पास, डायनामिक माइक या कंडेंसर माइक। तो डायनामिक माइक जो है, जो यहाँ पे आप देख रहे हैं ना, यहाँ पे ऊपर की तरफ ये वाला, तो ये जनरल डायनामिक माइक है। तो इसमें क्या होता है कि सेंसिटिविटी ज़्यादा नहीं होती है और नज़दीक से अगर रिकॉर्ड करेंगे तो ये बाहर के दूर के नॉइज़ को नहीं एक्सेप्ट करेगा, लेकिन इसकी क्वालिटी भी उतनी ज़्यादा नहीं होती है, ठीक ठाक हो जाती है। मतलब ऐसा नहीं है आप अच्छा क्वालिटी के लेंगे तो ठीक ठाक रिकॉर्डिंग हो जाएगी, बट जनरली जो है ना वोकल रिकॉर्डिंग के लिए जो गा के रिकॉर्ड करते हैं तो उसके लिए जो है ये वाला इस तरीके का जो कंडेंसर माइक होता है ना, वो कंडेंसर माइक को प्रेफर किया जाता है। तो कंडेंसर माइक जो है आ, मैं रिकमेंड करूँगा आपको कि अगर आप वॉइस रिकॉर्डिंग करना चाहते हैं तो आप कंडेंसर माइक लें। कंडेंसर माइक में भी दो तरह के होते हैं, एक है यूएसबी पावर्ड, जो कि आप माइक को सीधा अपने यूएसबी से कंप्यूटर में लगा देंगे तो वो काम करने लगेगा, और एक है फैंटम पावर्ड। तो फैंटम पावर्ड जो है ना वो आपका फैंटम पावर से वो चलता है, वो ऑन होगा उसके लिए 48 वोल्ट का फैंटम पावर चाहिए। तो वो फैंटम पावर आपको जो है ना तो ऑडियो इंटरफेस कार्ड होता है उससे आता है, तो आपको फिर उसके लिए इंटरफेस लेना ज़रूरी है। और अगर आप बजट में काम करना चाहते हैं तो आप सिंपल एक जो है ना दस हज़ार या पाँच हज़ार के के बीच में कोई भी यूएसबी कंडेंसर माइक ले लीजिए, उसका मैं एग्जाम्पल आपको दिखाऊंगा। तो वो माइक जो है सीधा आपको कंप्यूटर से कनेक्ट हो जाएगा और कोई भी फ्री सॉफ्टवेयर जैसे Audacity ले सकते हैं। तो फिर आप उसके ऊपर आराम से, आपको और कुछ चाहिए नहीं, आप कैरियोके को रिकॉर्ड कर सकते हैं, बेसिक लेवल की जो है एडिटिंग कर सकते हैं। और एक बात जो है ना, पिन, बहुत सारे लोगों ने पूछा कि मेरा माइक्रोफोन काम नहीं कर रहा है। तो देखिए आपके जो कंप्यूटर है ना, पहले जो है ना अलग अलग आते थे, दो पिन आते थे, एक तो सुनने के लिए वो हेडफोन के लिए पिन आता था और एक जो है वो रिकॉर्डिंग के लिए नीचे में वो पिन आता था रेड कलर का। तो पहले दो आते थे, अभी इन लोगों ने एक कर दिया है नए मैन्युफैक्चरिंग में, नए कंप्यूटर्स में। तो जो सिंगल वाले होते हैं ना, तो इसमें आप देखिए ये जो सबसे राइट साइड में ये देख रहे हैं, लेफ्ट ईयर के लिए है, राइट ईयर के लिए है, ये ग्राउंड है। तो पहले ये तीन वाले होते थे, अभी चौथा ये माइक्रोफोन का भी इसी में लगा दिया। तो ये एक ही पिन से जो है ना पीसी हेडसेट जिसे बोलते हैं, एक ही से चार ये सब कुछ काम हो जा रहा है। मतलब आप सुनेंगे भी और रिकॉर्ड भी करेंगे उसी से। तो आपका कंप्यूटर कैसा है उस हिसाब से जो है ना आपका जो कनेक्टिंग जैक लें चुन करके लीजिएगा, नहीं तो फिर आप ले लेंगे, ख़रीद कर लेंगे ऑनलाइन और फिर उसका जैक नहीं देखा, फिर आपके कंप्यूटर के साथ वो जो मैच नहीं करेगा तो फिर वो आपको प्रॉब्लम हो जाएगा। तो आपका कंप्यूटर में कैसा जो है जैक है उस हिसाब से जो है ना आप कनेक्टिंग पिन ले लीजिए। स्टूडियो मॉनिटर या हेडफोन की बात करते हैं, जो कि अगर आपके पास नहीं है, आपके पास अगर मोबाइल में अच्छा हेडफोन हो उसको यूज कर ले सकते हैं, या कोई दूसरा हेडफोन हो उससे भी आप सुन सकते हैं, या लैपटॉप है उसमें जो स्पीकर है इनबिल्ट उसको उसके द्वारा भी आप सुन सकते हैं। बट कई बार रिकॉर्डिंग के लिए जो है ना अगर बजाएंगे तो उसको तो कान में ही सुनना पड़ेगा, तो आपको कोई ना कोई हेड हेडफोन तो चाहिए। अगर आप ख़रीदना चाहते हैं ब्लूटूथ मत खरीदिएगा, क्योंकि जो ब्लूटूथ हेडफोन होते हैं ना वो उसमें डिले हो जाता है। जब जब तक आप उसको सुनेंगे और जब तक गाएंगे तो ये ब्लूटूथ से फिर ट्रांसमिट होगा, फिर रिसीव हो, होगा, फिर वो टाइम लग जाएगा, तो आपका मैच नहीं होगा वो ट्रैक के साथ। आपका जो वोकल जब रिकॉर्ड करेंगे तो उसमें फिर काफ़ी डिले हो जाता है और आपको काफ़ी असुविधा हो जाएगा। तो वायर्ड जो वायर वाला जो है, इस तरीके का जो पिन वाला जो है वायर वाला, वैसा हेडफोन खरीदिएगा। या फिर अगर आप जो है प्रोफेशनली भी फ्यूचर प्लान करें तो आपको 10 से पच्चीस हज़ार रुपये में स्टूडियो मॉनिटर भी मिल जाएंगे, तो वो भी आप खरीद कर सकते हैं। जनरली जो है लोग हेडफोन से ही सुनना प्रेफर करते हैं, तो आप हेडफोन को भी ले सकते हैं, कम दाम में ये काफ़ी अच्छा ऑप्शन है। तो 2000-3000 के रेंज में, जैसा सैमसंग का एस आर एट फिफ्टी जो है ये छब्बीस सौ रुपये में आपको मिल जाता है। सेनहाइजर का जो है एस डी टू ज़ीरो टू ये जो है ये अठारह सौ के आसपास में मिल जाता है। ये आप गूगल में सर्च करेंगे तो आपको जो है ऑनलाइन जहाँ भी मिलता है ये आपको देख सकेंगे।
उसके बाद जो मॉनिटर अगर आप लेना चाहते हैं तो ये हाई रेंज में मिलते हैं, जैसे कि के आर के रॉकेट जो है वो उसका फाइव सिक्स सेवन एट कई वर्जन आते हैं, तो जो बेसिक फाइव जो है वो ट्वेंटी सेवन थाउजेंड में आपको मिल जाएंगे। या फिर ये एक बेहतर चीज़ है अगर आप लेना चाहते हैं तो M audio B X five carbon ये बारह हज़ार में है और काफ़ी अच्छा है। या फिर और भी कई ऑप्शंस है, आप देख सकते हैं। यामाहा है, प्रिजोनस है, बेरिंगर है, सैमसंग मीडिया वन है, तो बहुत सारे अवेलेबल हैं। आपको बजट के हिसाब से जो भी सूट हो वो आप ले सकते हैं। बट अगर आप मॉनिटर ले रहे हैं तो ये ध्यान रखिए कि ये मॉनिटर जो है ये बार बार लेने की चीज़ नहीं है। अगर आपने ये सोचा है कि इसको लेना है तो बेहतर है कि आप अच्छी क्वालिटी के ही लें, मतलब कि आप पंद्रह से बीस हज़ार के रेंज में या उससे भी ज़्यादा अगर आपके लिए संभव है तो वो ले लें, क्योंकि ये एक बार लेंगे तो फिर आपका चलता रहेगा। ऐसा भी कर सकते हैं कि आप धीरे धीरे इम्प्रूव करें अपने स्टूडियो को, तो उसके लिए भी ये ज़रूरी है कि आप जो भी लें वो क्वालिटी के लें और धीरे धीरे करके जो है अपना स्टूडियो जो है वो डेवलप करें। उसके बाद जो डॉ सॉफ्टवेयर जिसे बोलते हैं, digital audio work station software, ये तो बहुत ज़रूरी चीज़ है। तो बेसिक लेवल के लिए जो है आप Audacity से आ, काम चला सकते हैं। ये ये भी प्रोफेशनल लेवल का है, मतलब है तो फ्री बट काफ़ी पुराना है और ये अपडेट होते होते काफ़ी हाई क्वालिटी का एक सॉफ्टवेयर बन चुका है Audacity, जो कि आपको फ्री में यहाँ से मिल जाता है। इसके ऊपर मेरा एक ट्यूटोरियल है Audacity के ऊपर, तो आप मेरे चैनल से देख सकते हैं, उसका लिंक मैं दे दूँगा नीचे डिस्क्रिप्शन में। और काफ़ी उसमें सब कुछ समझाया हुआ है कि आप इसे कैसे डाउनलोड करें, इंस्टॉल करें, कैसे रिकॉर्ड करेंगे, कैसे यूज़ करेंगे, तो आप देख सकते हैं। उसके बाद आप पेड सॉफ्टवेयर अगर इस्तेमाल करना चाहते हैं तो FL studio एक विकल्प है, कम दाम में इसमें काफ़ी कुछ है जो कि घर बैठे आप बिना किसी इंस्ट्रूमेंट के म्यूज़िक बना सकेंगे। और इसके ऊपर मेरे काफ़ी सारे ट्यूटोरियल्स हैं तीस के आसपास, तो इसको कैसे यूज करते हैं और इसमें बहुत सारे सारे इंस्ट्रूमेंट इनबिल्ट होते हैं, तो आपको किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं हो, आपको एक कंप्यूटर है और ये सॉफ्टवेयर है, तो आप काम कर सकते हैं, इसमें म्यूज़िक बना सकते हैं। ये डेमो वर्जन फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं, वो लिंक भी मैं आपको दिखा दूंगा। और इसके बाद भी और भी कई सारे सॉफ्टवेयर हैं, पेड सॉफ्टवेयर, लॉजिक प्रो काफ़ी यूज होता है, ये एप्पल कंपनी का काफ़ी इन्वेस्टमेंट है इसमें। और एबलेटन लाइव है, क्यूबेस है, नुएंडो है, प्रो टूल्स है। प्रो टूल्स तो काफ़ी यूज होता है इंडस्ट्री स्टैंडर्ड में, बट इसका काफ़ी कॉस्ट है, पचास हज़ार के आसपास इसका कॉस्ट है। आप अगर सीखना चाहते हैं तो शुरुआत में जो है ना कोई भी जो है फ्री सॉफ्टवेयर ही बेहतर है आपके लिए, या फिर कम दाम का जो है FL studio जो है, FL studio में आपको ये है कि उसका जितना भी वर्जन आएंगे फ्यूचर में वो सब कुछ आपको फ्री में मिलते जाएंगे, तो ये एक फ़ायदा है FL studio में। ये सारी चीज़ें हैं। यहाँ पे ये जो देखिए Audacity का एक सैंपल है, इस तरीके का सॉफ्टवेयर होता है और ये FL studio का जो है ये सैंपल है, इस तरीके का होता है। FL studio 12 के बारे में मैं बता रहा था आपको, यहाँ से आप जाएंगे इमेज लाइन डॉट कॉम पे तो इसका डाउनलोड्स में जाके आप यहाँ से जो है ना इसको फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं। ओके, डेमो वर्जन। इसको अगर आप प्रो टूल्स को का प्राइस देखना चाहें या परचेज करना चाहें वो भी कर सकते हैं। इसका लगभग पचास हज़ार रुपया दाम है image line FL studio का। ये फ्रूटी एडिशन तो आप मत खरीदना क्योंकि कोई फ़ायदा नहीं है इसमें, रिकॉर्डिंग ऑडियो रिकॉर्डिंग नहीं होगा। अगर आप लेना चाहते हैं तो प्रोड्यूसर या सिग्नेचर बंडल ले सकते हैं। तो डॉलर वन नाइन्टी नाइन या टू नाइन्टी नाइन मतलब लगभग चौदह पंद्रह या इक्कीस बाईस हज़ार रुपये के आसपास में आपको ये मिल जाएगा। यहाँ पे beat box entertainment dot com में जब जाएंगे तो ये देखिए F L studio twelve signature edition इक्कीस हज़ार आठ सौ रुपये में और प्रोड्यूसर एडिशन लगभग चौदह हज़ार आठ सौ पचासी रुपये में, तो यहाँ से परचेज कर सकते हैं। बट इनिशियली जो मैं बता रहा हूँ आपके लिए, आप काम कर लीजिए इसमें फ्री में जो है Audacity, तो Audacity के ऊपर जो है यहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। Audacity team dot org में जब जाएंगे तो यहाँ से Audacity for Windows download कर लीजिए, ये फ्री में मिल जाता है और इसके ऊपर जो है आप रिकॉर्डिंग कर सकते हैं इसके ऊपर ट्यूटोरियल्स देखकर। ओके, तो ये था सॉफ्टवेयर। उसके बाद जो है ना आ, इतना तो हुआ मतलब बेसिक लेवल की चीज़ें। उसके बाद मिडी कंट्रोलर आपको चाहिए होगा। अगर आप मिडी कंट्रोलर क्या है ना कि इसमें कुछ अपना साउंड नहीं होता है, ये पियानो जैसी एक चीज़ है जिसमें अपना कुछ भी साउंड नहीं होता है और आप सॉफ्टवेयर में सेलेक्ट कर लेते हैं अपना कि क्या आपको बजाना है, जैसे बैंजो, पियानो, बांसुरी, जो भी सिलेक्ट करेंगे ना तो ये उसको प्ले करेगा, उसका साउंड को ये बजा देगा और फिर आप उसमें सॉफ्टवेयर में रिकॉर्ड कर सकते हैं मिडी के रूप में, और जो रिकॉर्ड हुआ है उसको आप एडिट कर सकते हैं सॉफ्टवेयर में ही, थोड़ा बहुत चेंज भी कर सकते हैं उसमें, आ, और उसको फिर आ, उसके ऊपर और भी कई सारे इंस्ट्रूमेंट डालते हुए आप सॉन्ग बना सकते हैं। तो मिडी कंट्रोलर जो है एक बहुत ही अच्छी चीज़ है। इसमें आप जो है यहाँ ड्रम पैड्स भी होते हैं या इस कीज़ के ऊपर भी आप जो है ड्रम बजा सकते हैं। सारा कुछ जो है ये आपको कंट्रोल करेगा, कुछ भी बजाना हो उसके ऊपर, कुछ भी कोई इंस्ट्रूमेंट प्ले करना हो तो आप इस मिडी कंट्रोलर की हेल्प से जो है ना डिजिटल ऑडियो वर्क स्टेशन में काम कर सकते हैं। तो ये एक ज़रूरी चीज़ है। तो मिडी कंट्रोलर अगर आप लेना चाहें तो इस बहुत सारे ऑप्शन आपके पास आएंगे। इंडिया में एक सप्लायर है बजाओ डॉट कॉम, तो वहाँ से आप परचेज कर सकते हैं, या आपके आसपास अगर कोई दुकान हो जो कि अवेलेबल करा सकता है इस तरह की चीज़ों को, तो वहाँ से भी आप ले सकते हैं। तो ये जो है ना, आप यूएसबी देख के लीजिएगा ताकि जो है आपके कंप्यूटर से डायरेक्टली कनेक्ट हो जाए। बहुत सारे ऑप्शंस हैं, ये पाँच हज़ार से लेके पंद्रह बीस हज़ार तक में आप अपने बजट के हिसाब से ले सकते हैं। ये अमेजन पर भी मिल जाता है, बजाओ डॉट कॉम पर भी मिल जाता है। एम ऑडियो जैसे की स्टेशन देख रहे हैं, इसमें बत्तीस की हैं, बहुत सारे फंक्शंस हैं और बटन्स हैं। इस तरह की चीज़ें होती हैं यूट्यूब में। आप इसके बारे में कोई भी आपको लेना है और उसके बारे में डिटेल में यूट्यूब में जो है सर्च कर सकते हैं और उसका रिव्यू भी देख सकते हैं अगर आपको परचेज करना हो तो। और बजाओ डॉट कॉम एक ट्रस्टेड वेबसाइट है जहाँ से कि काफ़ी मैंने भी परचेज किया है बहुत सारी चीज़ों को, तो आप जो है ले सकते हैं। और कोई चीज़ ख़राब हो तो ये रिटर्न करके आप अगर वापस भेजें तो फिर से दूसरा चीज़ भेज देते हैं आपको अच्छा प्रोडक्ट। बहुत सारे ये हैं ब्रांड हैं डिफरेंट, सैमसंग है, अकाई है, एम ऑडियो है, एम पी के है, या कोई भी आपको आपके बजट के हिसाब से या आपकी फंक्शनलिटी के हिसाब से आप ख़रीद कर सकते हैं मिडी कंट्रोलर कीबोर्ड। बट ये बिगिनर अगर आप हैं, आपको पियानो ही बजाना नहीं आता है तो फिर ये ख़रीद के आप क्या करेंगे। तो इसलिए पहले आप बेसिक लेवल पे जो है रिकॉर्डिंग या ऑडियो एडिटिंग सीख लीजिए, उसके बाद ही इस बारे में सोचिएगा। ये नहीं कि पहले ही ख़रीद लिया फिर बाद में वो रखा रहे। ओके, उसके बाद एक चीज़ होता है ऑडियो इंटरफेस। तो ये भी जो है एडवांस लेवल की चीज़ है। इसमें जो आप देख रहे हैं ये एम ऑडियो का एम ट्रैक टू है। ये इसमें यहाँ पे ये जो देख रहे हैं आप जो पोर्ट हैं, इनमें माइक्रोफोन कनेक्ट हो जाएगा। तो ये एक साथ एक से ज़्यादा माइक्रोफोन कनेक्ट कर सकते हैं, मल्टीपल ट्रैक का जो है एक साथ रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। और इसमें जो है हेडफोन लगा के सुन भी सकते हैं उसकी साथ साथ ही। तो ये सारे फीचर्स हैं और वॉल्यूम सारे के कंट्रोल कर सकते हैं ऊपर नीचे जैसा भी है। तो ये एक होता है कि जैसे आपको ये कंप्यूटर से यूएसबी से कनेक्ट हो जाएगा और उसके बाद जो सारे जो माइक हैं या आपका हेडफोन है उसको आप इससे कनेक्ट कर लीजिए। तो एक मिडिल डिवाइस की तरह काम करता है ऑडियो इंटरफेस। उसके बाद जो है एक मिक्सर है। तो ये जो है बिगनर्स लेवल के लिए नहीं है। अगर आप फ्यूचर में प्लान करें कि आपका रियली ही आप एक स्टूडियो जो है फुल फ्लेज्ड आप अगर ओपन करना चाहते हैं तो उसमें मिक्सर का आप यूज़ कर सकते हैं। तो मिक्सर भी जो है वो मल्टी ट्रैक रिकॉर्डिंग के लिए है। इसमें जो ये सारे नॉब देख रहे हैं ये सारे वॉल्यूम के हैं या फिर इसके बेस, ट्रेबल, मिड, ये सब जो है इसमें ऑप्शंस होते हैं। एक एक चैनल जो इसमें एक जो वर्टिकल रो देख रहे हैं वो एक चैनल होता है। ओके, तो इस तरह के कितने ही चैनल के आप मिक्सर जो है मार्केट से ले सकते हैं और अपनी ज़रूरत के हिसाब से। और ऊपर देख रहे हैं यहाँ पे जो है आप हेडफोन कनेक्ट कर सकते हैं, आप लाइन इन कनेक्ट कर सकते हैं, मतलब माइक कनेक्ट कर सकते हैं और इसको जो है एम्पलीफायर से भी जोड़ सकते हैं, इसका आउटपुट को स्पीकर में डाल सकते हैं तो या हेडफोन में भी सुन सकते हैं। तो ये एक मल्टीपर्पज़ चीज़ है जो कि बहुत सारा काम आप अगर आपको करना है एक साथ या लाइव रिकॉर्डिंग करनी है, ये एक तरफ तबला बज रहा है, एक तरफ बांसुरी बज रही है, एक तरफ हारमोनियम बज रहा है, तो ये सारा कुछ है। इसको सबको ले आके एक साथ डाल दीजिए, उसका वॉल्यूम को फाइन ट्यून कर लीजिए इन अलग अलग चैनल्स पे, और किसी को लेफ़्ट में डालना है ईयर में, राइट ईयर में डालना है, वो भी यहाँ से पैनिंग भी कर सकते हैं। तो ये सब कुछ कर सकते हैं और सबको फाइनली जो है मास्टर पे सेंड कर दीजिए तो वो जो आपका कंप्यूटर में चला जाएगा और रिकॉर्ड कर सकते हैं। तो ये भी यूज कर सकते हैं आप। मैंने एक जानकारी दे दी आपको, लेकिन ये home studio के लिए या <laughs> बेसिक लेवल के लिए नहीं है ये सारी चीज़ें, बस आप एक ध्यान में रखिए, एक जानकारी है। और बहुत सारी चीज़ें मैंने आपको बता दी, तो आप कंफ्यूज हो गए होंगे कि इसमें से क्या करें क्या नहीं करें। तो मैं आपको फिर से एक बार ब्रीफली समरी बता देता हूँ। तो अगर आप घर में केवल आपके पास कंप्यूटर है या आप बेसिक लेवल पे काम करना चाहते हैं, कैरियोके के ऊपर रिकॉर्ड कर लिया या थोड़ा घर में ही म्यूजिक बनाना चाहते हैं, तो उसके लिए आपको ज़्यादा कुछ नहीं चाहिए। आपके पास एक कंप्यूटर है, एक डिजिटल ऑडियो वर्क स्टेशन है, मतलब Audacity है या कोई पेड सॉफ्टवेयर है, और उसके बाद एक हेडफोन जो आपके पास जनरली होता ही है, और लेना जो है एडिशनल वो केवल माइक है। तो अगर आप यूएसबी कंडेंसर माइक ले लेंगे बेहतर होगा, या फिर कोई डायनामिक माइक भी ले सकते हैं, कम दाम में मिल जाता है। तो अगर ये चीज़ आप ले लेंगे तो आपका जो है काम चल जाएगा। आप रिकॉर्ड कर सकते हैं किसी कैरियोके ट्रैक के ऊपर, या आप जो है अगर म्यूज़िक बनाना चाहते हैं कोई डॉ के ऊपर तो म्यूज़िक भी बना सकते हैं। जैसे FL studio के ऊपर हमारे कई सारे ट्यूटोरियल्स हैं जिनमें कंप्यूटर के द्वारा ही आप म्यूज़िक बना सकते हैं, वो सारा कुछ बताया हुआ है, आप हमारे चैनल पे देख सकते हैं। इसके बाद अगर इससे ऊपर आप जाना चाहते हैं, आ, कुछ प्रोड्यूस करना चाहते हैं, तो उसके लिए आपको इसमें थोड़ा सा कुछ ऐड कर दीजिए। कंडेंसर माइक, डायनामिक के जगह कंडेंसर माइक भी ले लीजिए, और स्टूडियो मॉनिटर ले लीजिए, या पेड डाव जो है डिजिटल ऑडियो वर्क स्टेशन सॉफ्टवेयर जो होता है वो कोई पेड सॉफ्टवेयर ले लीजिए, जैसे FL studio है, क्यूबेस है, या फिर नुएंडो है, बहुत लोग यूज़ करते हैं, प्रो टूल्स है। प्रो टूल्स तो खैर बहुत कॉस्टली है, कंसीडर कर सकते हैं जैसा भी आपकी ज़रूरत हो और आपका जैसा भी बजट हो उस हिसाब से।
और एक यूएसबी मिडी कंट्रोलर आप ले सकते हैं। ये कम बजट में पाँच हज़ार, दस हज़ार में मिल जाता है मिनिमम रेंज में। तो ये आप कंसीडर कर सकते हैं अगर आप पियानो जानते हैं प्ले करना तो, या फिर इसको सीखना चाहते हैं तो ले सकते हैं। तो ये है नेक्स्ट स्टेज। उसके बाद आप अगर आप इससे भी ज़्यादा एडवांस लेवल पे इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो फिर आप या फुल फ्लेज एक स्टूडियो का सेटअप चाहते हैं तो आप एक इन सब चीज़ों के अलावा ऑडियो इंटरफेस ले लीजिए, एक मिक्सर ले लीजिए और आपका एक रूम होना चाहिए जो कि साउंड प्रूफ हो और उस रूम में जो है वाल जो है उनके ऊपर ऐसे कोई चीज़ लगाएं जिससे कि ज़्यादा गूंजे ना आवाज़, तो फिर आपका जो है फुल फ्लेज स्टूडियो बन जाएगा। और इसके बाद जो है मैं कई सारे लिंक आपको दिखाना चाहता हूँ जहाँ पे कि आप जो है कई सारी चीज़ें मैंने आपको बताई, बट उनका जो है कहाँ से वो मिलेंगी आपको वो सब कुछ दिखाना चाहता हूँ। तो ये जो है आप देख रहे हैं Audio Technica A T R twenty five hundred microphone, ये मैंने बजाओ डॉट कॉम से लिया था पहले, बट ये अभी आपको ईबे पर भी मिल जा रहा है। तो आप देख सकते हैं अगर रिलायबल है आपका सेलर और फीडबैक अच्छे हैं तो आप ले सकते हैं। ये एक अच्छा माइक है जो हमारे पास भी है। और उसके बाद ये ब्लू यती एक कॉस्टली है, ये माइक भी अच्छा क्वालिटी का है, ये आपको बजाओ डॉट कॉम से मिल जाएगा। तो ये एक माइक हुआ। उसके बाद सैमसंग का जो है ये माइक भी अच्छा है, आप ले सकते हैं कम दाम में अगर आप चाहते हैं, छः हज़ार आठ सौ जैसा कुछ दाम है तो यहाँ से आप बजाओ डॉट कॉम से ले सकते हैं। ये भी बजट में है आपके। तो ये जो है बेसिक लेवल का जो है यूएसबी है और इसको ले सकते हैं। उसके बाद हेडफोन जो मैंने आपको बताया था, ये सैमसंग का S R eight fifty professional studio reference headphones, तो इसको आप कंसीडर कर सकते हैं। ये मेरे पास भी है और ये अच्छा काम करता है। उसके बाद Sennheiser S D two zero two, इसका दाम प्राइस थोड़ा कम है उससे, बट ये भी एक अच्छा ऑप्शन है, ये भी आप कंसीडर कर सकते हैं। और ये कई जगह पे मिल जाता है, बट कम दाम में आप मत खरीद लेना, आप कहीं फंस जाएंगे। जैसे ये आप देख सकते हैं ईबे में नाइन फोर्टी फाइव में मिल रहा है, तो कोई इसकी गारंटी नहीं है क्योंकि ठीक है। तो आप ट्रस्टेड वेबसाइट से लीजिए और जो सेल जो सेल कर रहे हैं उनको उनकी भी रैंकिंग वगैरह देख के रेटिंग ले ले तो अच्छा होगा। Alesis Elevate five active studio monitor speaker pair साढ़े बारह हज़ार रुपया। और के आर के रॉकेट, तो ये सारे जो हैं स्टैंडर्ड हैं काफ़ी, और जो ब्रांड जो है अच्छे ब्रांड जो हैं ये काफ़ी अच्छे ही होते हैं। आप प्राइस के हिसाब से ले लेंगे कोई भी तो ये अच्छा ही रहेगा आपके लिए। फिर आपको जो है ना हेडफोन के लिए ये ये चीज़ चाहिए। अगर आपके पास जो है आपका हेडफोन जो है मैच नहीं हो रहा है या आपका जो ये माइक्रोफोन है वो मैच नहीं हो रहा है आपका कंप्यूटर के साथ, तो इस तरह का जो है ना फोर पिन से थ्री पिन ये बना देता है, अलग अलग कर देता है दो पार्ट में हेडफोन को और आपका जो माइक है उसके लिए अलग अलग पोर्ट को स्प्लिट करने की चीज़ है। ये ईबे से इस तरह की चीज़ आप जो है स्प्लिटर ख़रीद सकते हैं। उसके बाद ऑडियो इंटरफेस काफ़ी ऑप्शंस हैं आपके पास, फोकसराइट, स्कारलेट, सोलो, अलेसिस, ये सब कुछ उपलब्ध है जो अपने बजट के हिसाब से अच्छा ब्रांड का चीज़ लीजिए। मेरे हिसाब से एम ऑडियो एक अच्छा ब्रांड है, उसको कंसीडर कर सकते हैं। M audio M track two जो है इसके बारे में मैं कह रहा था, ये एक अच्छा काम करता है। और उसके बाद जो सॉफ्टवेयर की बात मैंने बताई थी कि Audacity है, उसके अलावा भी कई हैं फ्री सॉफ्टवेयर, बट आप क्यों जाएंगे और भी जबकि बेस्ट आपके पास अवेलेबल है फ्री सॉफ्टवेयर, तो Audacity आप यूज़ कीजिए। और अगर आपको और भी जानकारी चाहिए तो आप जो है ना इस वेबसाइट से देख सकते हैं, बहुत सारे हैं फ्री सॉफ्टवेयर जो कि आप यूज़ कर सकते हैं। बट Audacity जनरली बहुत सारे लोग यूज़ करते हैं। ये एक प्रोफेशनल क्वालिटी का ही सॉफ्टवेयर बन चुका है, काफ़ी पुराना है और काफ़ी रिलायबल है। ओके, तो आप इसे यूज़ कर लीजिए। और ये सब कुछ सॉफ्टवेयर का लिंक हमने आपको दिखा दिया है पहले। ओके, मिक्सर जो है अगर आप कंसीडर करेंगे तो ये कम दाम में जो है बेरिंगर जेनिक्स 802 मिक्सर, ये एक आ, कम दाम में जो है अच्छा ऑप्शन है। और ज़्यादा चैनल के लेंगे तो मिक्सर के बहुत ज़्यादा ही दाम होते हैं अगर आप लेंगे तो, बट आप अच्छे ब्रांड की चीज़ें लें ताकि वो आपको हेल्प करें, आप उसको ज़्यादा समय तक यूज़ कर सकें। और ये जो है सैमसंग ग्रेफाइट मिडी कंट्रोलर, तो ये ये सब कुछ आप ले सकते हैं। बट अगर ज़्यादा फंक्शनलिटी है इसमें, मेरे पास भी है बट मैं यूज़ नहीं करता हूँ जनरली। ये सारे जो बटन्स हैं, नॉब्स हैं, ये शायद आप यूज़ ना कर सकें, तो क्योंकि इनका कोई मतलब नहीं बनता है। आप सॉफ्टवेयर में ही उसको वॉल्यूम को कम ज़्यादा कर सकते हैं या पैनिंग कर सकते हैं, या ड्रम पैड जो है उस इसके बजाय आप की कीबोर्ड के ऊपर भी ड्रम पैड बजा सकते हैं, इसको ही यूज़ कर सकते हैं ड्रम की जगह। तो इतने सारे फंक्शनलिटी के बजाय अच्छा है कि आप जो है ना ज़्यादा की वाला और कम दाम में मिल जाएगा उस तरह का कोई मिडी कंट्रोलर इस तरह के का जो है ये ले लें तो वो बेहतर रहेगा आपके लिए। तो ये थी दोस्तों सारी जानकारी, मैंने बहुत सारी जानकारी आपको बता दी। तो thanks a lot, thanks for watching my channel and I hope you like it, and if you like it please subscribe my channel. Thanks a lot, thanks for watching.